कई लोगों ने अनुभव किया होगा कि किसी व्यक्ति का पद जब ऊंचा हो जाता है, जब वह कामयाबी के शिखर पर पहुंच जाता है, तो उसका अहंकार भी सातवें आसमान पर पहुंच जाता है। बहुत कम लोग होते हैं जो सरल स्वभाव को बरकरार रख पाते हैं। Jain Sadhu भगवंतों को जब बड़ी बड़ी या उच्च पदवी प्रदान की जाती है, तब उनका स्वभाव कैसा रहता है, आज उसी का उत्कृष्ट और अद्भुत प्रसंग देखेंगे। आध्यात्म योगी जिन शासन के महान प्रभावक महान आचार्य भगवंत श्री कलापूर्ण सूरीश्वर जी महाराज साहेब इतने यशस्वी चौमासे के बाद चेन्नई से विहार करने से पहले उन्होंने साध्वी जी भगवंत के उपाश्रय में प्रवेश किया। वे वहां एक साध्वी जी भगवंत को मांगलिक सुनाने के लिए गए थे। मांगलिक सुनाकर साहिब जी ने आजू बाजू देखा, उनको कुछ दिखाई दिया। बाहर निकलते वक्त उन्होंने सभी साध्वी जी भगवंतों को एक महत्वपूर्ण सूचना दी कि देखिए, हमारा अभी विहार होने वाला है। आपने एक तरफ पानी ठंडा करने के लिए जो परात रखी है उसको आपने नितार दिया है और उसके कारण नीचे जो पानी इकट्ठा हुआ है वो आपको लूचना होगा, यानी साफ करना होगा। यदि आप वो पानी नहीं लूचते हो तो दोबारा वो पानी वक्त पूरा होने पर सचित हो जाएगा, यानी उसमें जीवों की उत्पत्ति शुरू हो जाएगी। सुनने में यह प्रसंग बहुत छोटा और सामान्य लग रहा होगा। अब एक पल के लिए सोचिए कि इतने बड़े आचार्य भगवंत, अनेक शिष्य, इतने भक्त, अनेक बड़े बड़े धार्मिक कार्य, जिनको शासन के इतने काम हैं, दक्षिण भारत की ओर कदम रखते ही अनेक प्रतिष्ठाएं, उसके बावजूद भी संयम, जीव रक्षा, सूक्ष्म से सूक्ष्म जीवों की रक्षा, छोटे से छोटे जीव के प्रति करुणा, हम जैसे सामान्य लोग जिसका बहुत कम ध्यान रखते हैं, ऐसे पानी में रहे हुए जीवों के प्रति करुणा और ऐसे जीवों के लिए उनकी रक्षा के लिए प्रेरित होकर सतर्कतापूर्वक उन्होंने साध्वी जी भगवंत को ये बात समझाई। इतने बड़े आचार्य भगवंत होकर सूक्ष्म से सूक्ष्म जीवों के प्रति उनकी करुणा देखकर साध्वी जी भगवंत की प्रसन्नता का कोई पार नहीं रहा। उन्होंने आचार्य भगवंत की आज्ञा शिरोधार्य की। इनका एक और प्रसंग जानने जैसा है। एक बार आचार्य कलापूर्ण सुरेश्वर जी महाराज साहेब और पन्यास श्री भद्रंकर विजय जी महाराज साहेब दोनों महात्माओं का चातुर्मास साथ में था। ये बात उस समय की है जब कलापूर्ण सुरेश्वर जी महाराज साहेब जी की आचार्य पदवी हो गई थी। भद्रंकर विजय जी महाराज साहेब के पास वो रुके थे क्योंकि उनको अध्ययन करना था और तब भद्रंकर विजय जी महाराज साहेब पन्यास ही थे। सामान्यतः ऐसा होता है कि आचार्य पन्यास को वंदन आदि नहीं करते, लेकिन कई बार Jain Dharm में आश्चर्यचकित करने वाले ऐसे ऐसे प्रसंग बन जाते हैं जिन्हें जानने के बाद किसी भी व्यक्ति का Jain Dharm के प्रति सद्भाव बढ़ता ही जाता है। क्या सीनियर कभी जूनियर को वंदन आदि करते हैं? शायद ही कभी सुना होगा, लेकिन Jain Dharm में क्या संभव नहीं है। कलापूर्ण सुरेश्वर जी महाराज साहब की नम्रता इस कोटि की थी कि जब भी भद्रंकर विजय जी महाराज साहब आते थे तो पूज्य श्री अपने स्थान पर खड़े हो जाते थे और उनको दो हाथों से झुककर नमस्कार और वंदना करते थे। Jain Dharm में गुणों का महत्व बहुत अधिक है।
Jain Dharm में व्यक्ति का नहीं, व्यक्तित्व का महत्व है। सामान्य व्यक्ति को अगर एक साथ करोड़ों की लॉटरी लग जाए या अचानक से धनवान बन जाए तो कई बार अहंकार आ जाता है और रिश्ते आदि तोड़ने पर उतर आते हैं। लेकिन एक Jain Sadhu भगवंत की पदवी जब जब ऊंची होती जाती है तब तब वे और नम्र बनते हैं। इसी का उत्कृष्ट उदाहरण पूज्य श्री थे। व्यक्ति का व्यक्तित्व जब इस तरह का होता है, इस स्तर का होता है, तो उसके पुण्य से चमत्कार होने स्वाभाविक है। यह बात सुनने में आई थी कि पूज्य श्री किसी चातुर्मास में अपने हाथ घिस रहे थे और अचानक इनके हाथ काले रंग के हो गए, जैसे जल गए हो। अनेक लोगों को जबरदस्त आश्चर्य हुआ। बाद में लोगों को कारण पता चला कि किसी तीर्थ में दादा के गर्भगृह में अंगलोचना जल रहा था, उसको शांत किया। ऐसे अनेक प्रसंग इनके अद्भुत जीवन से जुड़े हुए हैं जो उनके लिए सामान्य बातें थी और हमारे लिए वो चमत्कार बन जाते हैं। लेकिन ये ताकत उनको मिली जीवों के प्रति अद्भुत करुणा भाव के कारण, दूसरों के प्रति नम्र और सरल स्वभाव के कारण। कहते हैं एक बार ये जिनालय यानी मंदिर में परमात्मा के समक्ष अद्भुत भक्ति कर रहे थे और पुजारी का ध्यान नहीं रहा और वह पुजारी मंदिर मंगल करके अपने घर चले गया। उसके बाद क्या हुआ था वो हम जानेंगे अगले भाग में।
देखने के लिए आपको Jain media YouTube channel subscribe कर नोटिफिकेशंस के लिए बेल आइकन प्रेस करना होगा। आप हमें फेसबुक और इंस्टाग्राम पर भी फॉलो कर सकते हैं।
जय Jain Shasan, जय महावीर।